हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम एक High Speed Fan बनाने वाले हैं, जिसको बनाने के लिए सबसे पहले हम यूज़ करेंगे ये कार्डबोर्ड के पाइप। आप देख सकते हैं ये जो पाइप है कार्डबोर्ड के, ये आपको पुराने स्काई शॉट यानी कि जो दीपावली पर हम यूज़ करते हैं ना स्काई शॉट, उसके अंदर से मिल जाएंगे। तो एक दोस्तों आप एक बोतल ले लेंगे, कोई भी प्लास्टिक की बोतल यहाँ पे चलेगी। तो मैंने इस बोतल को लिया है, तो आप इसको बीच से यहाँ से काट लेंगे और ये दोस्तों बहुत आसानी से कट जाती हैं। आप किसी भी शार्प नाइफ़ वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने फ़िलहाल इस बोतल के अंदर एक होल कर लिया है और फ़िलहाल मैं अब इसको फटाफट से काट लेता हूँ। तो दोस्तों ये बोतल कटने के बाद कुछ इस तरह की दिखाई देगी। तो दोस्तों अब हमें करना क्या है, ये जो कार्डबोर्ड के पाइप हैं इनको इस तरीके से इसके अंदर स्टैंड करना है। इसको स्टैंड करने के लिए हम यहाँ पर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, सीमेंट वगैरह का भी हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं तो यहाँ पर मिट्टी का यूज़ करूँगा, जो कि देख सकते हैं मैं टेप लगा देता हूँ जिससे कि ये कार्डबोर्ड का जो पीस है ये गले ना, ये पाइप गल जाते हैं, कार्डबोर्ड के होते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर मिट्टी का यूज़ करूँगा। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर गीली मिट्टी का यूज़ किया है इसको फिलअप करने के लिए। ऊपर मैंने एक कार्डबोर्ड भी लगा दिया है जिससे कि इसकी सो बन जाए थोड़ी सी। तो देख सकते हैं गीली मिट्टी यहाँ पर इसके अंदर है और जिसकी वजह से अच्छे तरीके से फिक्स भी हो गया है। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिखाई दे रहा है फ़िलहाल अभी इसका। और देख सकते हैं इसका जो दूसरा पीस था उसके नीचे मैंने एक होल कर दिया है। ये होल मैंने क्यों किया है इसका आपको बाद में पता चलेगा। तो दोस्तों इसका भी फ़िलहाल कोई काम नहीं है, इसको रखता हूँ साइड में। तो दोस्तों अब सारा काम जो है इसके ऊपर होने वाला है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगा एक प्लास्टिक सीट का छोटा सा टुकड़ा। ये सीट जो है मैंने पाइप को गर्म करके सीधा करके जब जाके निकाली है वहाँ से। तो दोस्तों मैंने पहले से ही एक इस तरीके से सेट करके इसके ऊपर काट लिया है। आप भी इस तरीके से काट सकते हैं, कुछ और चीज़ भी यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर जो है मोटर सेट करने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम इन्हें मोड़ लेंगे, ये आसानी से मुड़ जाते हैं। किसी यानी कोई भी गर्म चीज़ इसके आसपास लाई जाए तो ये आराम से मुड़ जाते हैं। तो देख सकते हैं किस तरीके से आपको मोड़ने हैं, वो भी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर दिखा दिया है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप इसको गर्म करके आसानी से कोई भी शेप दे सकते हैं। तो दोस्तों अब ये अपनी शेप में आ गया है और इससे क्या होगा कि जो हमारा मोटर हम इसके ऊपर फिक्स करेंगे ना वो हिलेगा डुलेगा नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे एक मोटर फिक्स करेंगे हम। तो दोस्तों इसके ऊपर फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ ये Drone Motor. और जो इसके जो rpm होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, तकरीबन 28,000 पर मिनट, यानी कि एक मिनट में 28,000 बार ये घूम जाता है। तो दोस्तों इसके ऊपर मैं यहाँ पर इसको यूज़ करूँगा और इसको अच्छे तरीके से फिक्स करने के लिए यहाँ पर आप कुछ भी कर सकते हैं, वो भाई आपकी सोच है कि आप किस तरीके से इसको फिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पर एक टाई लॉक लगा दिया है, आप देख सकते हैं, और इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर बांध दिया है इसकी हेल्प से। और अब मैं क्या है इन वायर को निकाल के यहाँ पे दूसरे वायर्स लगाने वाला हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सारा काम कर दिया है आपका बिना टाइम वेस्ट करते हुए।
और ये जो ये जो होल मैंने किया था इसलिए किया था ताकि मैं इसका जो वायर है उसको निकाल सकूँ नीचे से। बाकी दोस्तों यहाँ पर ही मैंने एक होल कर लिया है जिसके अंदर मैं यूज़ करने वाला हूँ ये ऑन ऑफ स्विच। तो दोस्तों स्विच को मैं फ़िलहाल फटाफट से इसके अंदर लगा देता हूँ। तो दोस्तों ईजिली स्विच भी जो है हमारा वो फिक्स हो गया है, आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर। बाकी दोस्तों अब मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ, आगे मैं दिखाता हूँ आपको, यूज़ करने वाला हूँ 3.7 वोल्ट की मोबाइल बैटरी। आप यहाँ पर कोई भी बैटरी यूज़ कर सकते हैं, मैं तो इसे यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि ये बैटरी जो है रिचार्जेबल है और यहाँ पे आप कोई भी अदर बैटरी रिचार्जेबल होनी चाहिए, बस उसे यहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों पहले सबसे पहले मैं इस वायर को इसके अंदर से निकाल लेता हूँ क्योंकि वो वाला वायर इसके अंदर लगाना आसान नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं सीज़र की हेल्प से इस वायर को ऊपर की तरफ ले आता हूँ और दोस्तों अब मैं फ़िलहाल यहाँ पे कर देता हूँ इन सब के कनेक्शन। इसके अंदर जो हमारा ग्रीन वायर है वो मैंने पॉजिटिव वायर बनाया है और जो येलो वायर है वो मैंने नेगेटिव वायर बनाया है, जो कि मोटर से वायर आ रहे हैं। तो दोस्तों टेप मारना, सॉरी टेपिंग लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे क्या है, आपका शॉर्ट सर्किट नहीं होगा और fan भी लंबे टाइम तक चलता रहेगा। तो दोस्तों टेप वगैरह वगैरह लगाने के बाद मैंने इसको बिल्कुल फिक्स कर लिया है और देख सकते हैं मैंने आपको बताया येलो जो है वो नेगेटिव वायर है। तो टेप वगैरह लगाने के बाद ये बिल्कुल फिक्स हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, इस सारे सिस्टम को अंदर रखते हुए यानी कि सारे वायर्स को अंदर करते हुए इसको ऊपर से लगा देंगे और ये कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। बाकी एक्स्ट्रा वायर को यहाँ काटने के बाद तो मैंने आपको बताया जो हमारा पॉजिटिव है वो ग्रीन है और जो नेगेटिव है वो येलो है। तो क्या करेंगे, पॉजिटिव जो है उसको स्विच के द्वारा हम यहाँ पे करंट देंगे मोटर को और जो हमारा नेगेटिव वायर है यानी कि येलो जो है उसको नेगेटिव बैटरी के नेगेटिव के साथ डायरेक्ट ही अटैच कर देंगे। तो दोस्तों कनेक्शन कुछ इस तरीके से हैं, आप एक बार ही देख लीजिए। बाकी दोस्तों सारा काम यहाँ पर हो चुका है। अब फ़िलहाल मैं बताता हूँ कि प्रोपेलर जो है हम ड्रोन की यूज़ करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वार्निंग भी लिखी गई है क्योंकि ये काफ़ी हाई हाई स्पीड से रोटेट होगी, इसलिए यहाँ पर वार्निंग लिखी जाती है। तो मोटर भी ड्रोन का है, प्रोपेलर भी ड्रोन की है। तो ड्रोन यदि आपने कभी उड़ाया होगा तो आप देख सकते हैं काफ़ी स्पीड से वो रोटेट करता है। तो दोस्तों यही वजह है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने ऊपर कार्डबोर्ड नहीं लगा था, उसको मैं भूल गया था, मैंने अब लगा लिया है। तो दोस्तों वो, वो जो मोबाइल वाली बैटरी थी वो डिस्चार्ज थी, इसलिए मैंने यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ ये ड्रोन की बैटरी जो कि 3.7 वोल्ट 550 mAh की है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बैटरी को मैंने सेट करने के बाद इसका जो ऊपर का कार्डबोर्ड है इसको भी मैं अब इसके ऊपर ही सेट कर देता हूँ। इससे क्या होगा, इससे ना तो इसकी बैटरी बाहर दिखाई देगी ना इसका स्विच बाहर दिखाई देगा, सारी चीज़ जो है इसके अंदर ही पैक हो चुकी हैं।
तो दोस्तों अब फाइनल टेस्ट लेंगे हम इसका। तो देख सकते हैं कितनी हाई स्पीड से ये जो fan है ये स्पिन कर रहा है। तो दोस्तों आप नहीं देख पा रहे हैं, अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे होंगे हवा कितनी तेज़ है। बाकी मैं आपको बता दूं हवा जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ है। ये अभी थोड़ा घूम रहा है, इसके ऊपर मैं टेप वगैरह लगा इसको फिक्स कर दूंगा, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी दोस्तों ये fan जो है काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है और इसकी टेस्टिंग भी मैं हवा कितनी तेज़ है ये इसके सामने एक कागज़ लगा के दिखा देता हूँ। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।